चलिए इस वीडियो में बात की जाए Polynomial Remainder Theorem के बारे में। आखिर ये है क्या और इसको यूज़ करके हम क्वेश्चंस कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो जैसा कि ये नाम ही हमें बता रहा है कि कुछ ना कुछ इस theorem का रिलेशन remainder के साथ तो होगा ही, remainder के साथ। ठीक है, बिल्कुल सही बात है। तो आइए पहले हम ये समझते हैं कि ये theorem हमसे कहता क्या है। तो जैसे कि मान लीजिए हमारे पास एक पॉलिनोमियल है कुछ f of x, ये हमारा एक पॉलिनोमियल हो गया, एक पॉलिनोमियल हो गया। अब अगर हम इस पॉलिनोमियल को मान लीजिए एक लीनियर पॉलिनोमियल कुछ x माइनस ए से डिवाइड करते हैं, यानी कि अगर इसे हम डिवाइड करते हैं divided, divided by a linear, linear polynomial, linear polynomial x minus a, x minus a, तो हमें ये सिचुएशन दे दी गई कि एक एफ एक्स एक पॉलिनोमियल है जिसे कि हमने एक linear polynomial x minus a से डिवाइड कर दिया है। अगर ये सिचुएशन दी हुई है और हमसे कहा जा रहा है कि जब इस एफ एक्स को x माइनस ए से डिवाइड किया जाएगा तो remainder क्या बचेगा, तो हमारा remainder, remainder क्या होगा, इसका जवाब ये Polynomial Remainder Theorem देता है। ये हमसे कहता है कि जब ऐसी सिचुएशन हो जब हम किसी एक एफ एक्स, किसी एक पॉलिनोमियल को, एक लीनियर पॉलिनोमियल जो कि x माइनस ए के फॉर्म का है, इससे डिवाइड करें तो जो remainder होगा वो हो जाएगा f of, f of a के बराबर, f ऑफ ए के बराबर। यानी कि जब आप इस दिए हुए पॉलिनोमियल में x की जगह ये कांस्टेंट वैल्यू a रखिएगा तो जो हमें वैल्यू मिलेगी वो इस दिए हुए पॉलिनोमियल को जब हम x माइनस ए से डिवाइड करेंगे तो वो वैल्यू हमें वो remainder दे देगी। ये तो थी Polynomial Remainder Theorem हमसे क्या कहता है उसके बारे में। इससे इसको प्रूफ कैसे करते हैं, या आखिर ऐसा इतना अजीब सा क्यों है, आखिर इस ये कोई मैजिक तो है नहीं, इसका कहीं ना कहीं कुछ तो प्रूफ होगा ही। तो इसके बारे में हम बाद के वीडियोस में देखेंगे। अभी हम इसको यूज़ करके देखते हैं कि क्या ये वाकई ऐसा कुछ रिजल्ट दे सकता है। तो चलिए हम यहाँ पे एक पॉलिनोमियल ले लेते हैं। मान लीजिए एक पॉलिनोमियल हमें दिया हुआ है कुछ एफ ऑफ एक्स, हम मान लेते हैं three x square minus of four of x plus of seven. ये हमारा दिया हुआ पॉलिनोमियल है जिसे कि हम डिवाइड कर रहे हैं। इसे हम डिवाइड करते हैं divided डिवाइडेड बाय, इसे चलिए हम डिवाइड करते हैं कुछ x माइनस वन से, x माइनस वन से। अब इस केस में जो है वो a क्या हो जाएगा, तो a हमारा हो जाएगा वन के बराबर, ये a जो है ये वन के बराबर हो जाएगा। तो अगर हमसे पूछा गया कि जब हम इस three x square minus four x plus seven को x माइनस वन से डिवाइड करेंगे तो हमारा remainder क्या होगा, remainder, remainder आखिर क्या होगा। तो अगर हम Polynomial Remainder Theorem यहाँ पे अप्लाई करें तो वो हमसे बोलेगा कि इस a की वैल्यू यानी कि इस वन को इस पॉलिनॉमियल में रख दो, जहाँ जहाँ भी x आया है वहाँ हर जगह हम वन रख देंगे तो जो वैल्यू हमें मिलेगी वो हमें remainder दे देगी। तो वो हम करके देखते हैं, लेकिन उससे पहले हम यहाँ पे चलिए लॉन्ग डिवीजन से इसको डिवाइड करके देखते हैं कि एक्चुअल में हमारा remainder क्या आ रहा है। और अगर आपको लॉन्ग डिवीजन में कंफ्यूजन है तो पहले तो मैं चाहूँगा कि आप Khan academy का लॉन्ग डिवीजन ऑफ Polynomials का वीडियो देखें, क्योंकि इस वीडियो में मैं ये अज्यूम करके चलूँगा कि आपको लॉन्ग डिवीजन करना आता होगा। तो चलिए पहले हम इसको डिवाइड करते हैं, three x square minus four x plus seven, इसको डिवाइड किया जाए, इसको डिवाइड करते हैं हम x माइनस वन से, x माइनस वन के साथ, और देखते हैं कि हमें यहाँ पे क्वोशेंट और remainder क्या मिलता है। लेकिन ध्यान रहे, आप इस क्वेश्चन का जवाब लॉन्ग डिवीजन से भी निकाल सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन में हमें सिर्फ remainder पूछा गया, हमसे क्वेश्चन, क्वोशेंट तो पूछा ही नहीं गया है, तो इसीलिए हमें हमेशा लॉन्ग डिवीजन करने की ज़रूरत नहीं है। हम Polynomial Remainder Theorem का यूज़ करके डायरेक्टली remainder निकाल लेंगे। हम बस यहाँ पे लॉन्ग डिवीजन कर रहे हैं ताकि हम ये चीज़ जस्टिफाई कर सकें कि जो रिजल्ट हमें ये लॉन्ग, ये Polynomial Remainder Theorem देगा वो वाकई सही है या नहीं। तो पहले अगर इसे डिवाइड करते हैं तो यहाँ पे है x, तो x में अब हम ऐसा क्या मल्टीप्लाई करेंगे कि हमें थ्री एक्स स्क्वायर मिल जाए, तो थ्री एक्स, तो हमने यहाँ पे x को थ्री एक्स से मल्टीप्लाई कर दिया तो हमें मिल जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर। और फिर इस नेगेटिव वन को थ्री एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिल जाएगा नेगेटिव थ्री एक्स। इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करते हैं ऊपर वाले टर्म में से, तो three x square minus three x square cancel होकर हमें कुछ नहीं देंगे। Negative four x minus of negative three x यानी कि negative four x plus three x हमें दे देंगे नेगेटिव ऑफ एक्स, और ये प्लस सेवन प्लस सेवन नीचे कैरी हो जाएगा। अब x में हम ऐसा क्या मल्टीप्लाई करें कि हमें नेगेटिव x मिल जाए, तो माइनस वन X times negative one हमें नेगेटिव x दे देगा और negative one times negative one हमें पॉजिटिव वन दे देगा। अब इस पूरे को हम ऊपर में से सब्ट्रैक्ट करते हैं तो हमें मिल जाएगा negative x minus of negative x यानी कि negative x plus plus x, तो ये कैंसिल हो जाएंगे, और plus seven minus of one यानी कि सिक्स यहाँ पे remainder बच जाएगा। यानी कि जब हमने इस पॉलिनोमियल को x minus one से डिवाइड किया तो हमें सिक्स remainder मिल गया। आइए अब हम remainder theorem का यहाँ पे यूज़ करके देखते हैं। Remainder, remainder theorem या polynomial remainder theorem जो भी आप इसे कह लीजिए, तो इसके अकॉर्डिंग हम इस f of x में x की जगह वन रख देंगे, यानी कि ये हो जाएगा f of f of one। ये वैल्यू हमें remainder देनी चाहिए, तो देखते हैं कि हमें क्या मिलता है। तो ये हो जाएगा equal to three times three times x की जगह हमने रख दिया वन, यानी कि थ्री टाइम्स वन का whole square minus of minus of four times, फिर x की जगह हम वन रख देंगे, तो four times one plus seven plus seven, तो हमें यहाँ पे मिल जाएगा इक्वल टू वन का स्क्वायर, ये तो वन ही हो जाएगा, थ्री टाइम्स वन ये हमें थ्री दे देगा, माइनस फोर टाइम्स वन ये तो फोर आ जाएगा और प्लस सेवन। अब यहाँ पे हम आगे देखें तो थ्री माइनस फोर ये हमें दे देगा नेगेटिव वन और प्लस सेवन, ये इसको ठीक से लिख देते हैं माइनस वन और ये plus seven, seven minus one ये आ गया सिक्स के बराबर, जो कि हमारा remainder था, यानी कि वाकई ये remainder theorem काम तो करता है। तो खैर अभी इस वीडियो में हम बस ये समझना चाहते थे कि remainder theorem एक्चुअली हमें क्या और कैसे यूज़ करना है। तो I think अब आपको एक क्लियर आइडिया मिल गया होगा कि remainder theorem क्या है और इसे हम कैसे यूज़ करते हैं।